जो टी लवर्स उनके लिए रेसिपी बहुत ही बेनिफिस्यल है यह त्यु कि यह पासंद रही है इस वजेसे आज मैं मसाला चाय की राशीप पर शेयर कर्रहिए बनाने चाहे बनाने चाहे लिए यह देखे एलाची, लॉंग, काली मिर्च, दाल चीनी के एक प्रा और सौंफ यह थोड़ा सामें मसाला बना के बतारी हूं आप क्वांटिटी इसकी घटावड़ा सकते हैं, इस समय बारिस हो रहा है तो थोड़ा सा चीजों में नम ही आ जाती है, इस वज़े से मैं हलका सा ड्राय टोस्ट करें नो टोस्ट, बस इस वज़े से इसको डाल रही हूं इसमें, ताकि जब हम इसको कूटे तो आसानी से कू कूट लयेते हैं तो जब तक अम मसाल कूट. अब सब्सक्राइब लिसे आनली होके ज़ेक, हम एस माप लीजयों है यह, देखें जुफर ग्लास देखेंगे, कि मैंने टमकी सम माप लगेना, दाला है। झाला है। इसको पूट लेते हैं अच्छे से पाउडर बना लेंगे यह देखिए फ्रेंट्स चाय उबलने लगा है इसमें अच्छा उबाली आने देंगे इसको अच्छे से बॉयर न देंगे ताकि जो पानी का खच्छा पने वह दूर हो जाए फ्रेंट्स कई बार ऐसा होता है कि अच्छा आप से अच्छा आड़ किजेगा दरग डाल देरी हूं अध्रग को मैं ग्रेट कर लेरी हूं तो थोड़े मसाले रहेंगे तभी मसाला चाय बनेगी बहुत टेस्टी चाय बनती है फ्रेंट्स मैं दो लोगों के लिए बना रही हूं आप कॉंटिटी घटा अब इसको हम छान लेते हैं अगर आप चाहें तो यह जो इलाइची के हैं छिलके इसको आप चाय में एड़ कर सकते हैं ताकि हम छान लेंगे फिर इसको का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा यह देखें फ्रेंट्स मुझे मसाला मिल गया अब फ्रेंट्स इसमें हम दूद अब आएट करते हैं देखें छाय का कितना अच्छा कलर आया है दो ग्लास मैंने पानी लिया है उसी ग्लास से मैं एक ग्लास दूद ले रही हूँ फ्रेंट्स फुल फैक्त मिल यह मेरा दूद जैसा होगा गर गया का दूद पतल अब दूद की कॉंटिटी आप बढ़ा सक मसाला हम अपने टेस्ट के एक करेंगे जितना मसाला को पसंद चाय में उसी साफ से यह देखिए बहुत ही अच्छा बहुत खुबसुरत कलर राया है यह बहुत अच्छी आ रही है एक बात मैं और बदा दू आपको चाय पत्ती की क्वालिटी जैसी होगी उसी साफ से चापत अगर आपके चाय पत्ती की क्वालिटी अच्छी नहीं है तो फेर फ्रेंड्स विर चाय जादा डालें है अग्या है तो इसमें जादा चाह पत्ती आड़ कर लीजे लेकिन हमको यही पसंद ही देखिए बहुत अच्छा कलर दिख रहा है चाय बहुत अच्छा हमारा बना है दो से तीम नटीस को हम और बॉयल होने देंगे मारी चाय रेडी यह देखे फ्रेंड्स मसाला चाय बनके तयार हो गई फ्रेंड्स अगर अच्छी लगी तो थाम सब का बटन दबाएगा और फ्रेंड्स अगर मेरे स्चाय पर नए है तो मेरे स्चाय को सब्सक्राइब करना बिल्कूं मत बूलेगा ताकि आपको मेरे सारे नए वीडियो फ्री में देखने को मिल सके